हेलो एवरीवन, आप सबका Cook With Kitchen में स्वागत है। आज हम बनाएंगे लॉन्ग बीन्स, आलू और सोयाबीन की सब्जी। तो इसको बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों, आप इसे घर पर बनाएं और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इस रेसिपी को अगर आप एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे और हफ्ते में इसे तीन बार तो ज़रूर ही बनाएंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड देखिए, मैंने सोयाबीन ली है, इसको हम भिगो लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने इसको पानी से निकाल कर भिगो कर अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। और यहाँ पे देखिए मैंने आलू को भी काट लिया है, सोयाबीन को भी काट लिया है और लॉन्ग बीन्स को भी काट लिया अच्छे से। तो चलते हैं रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने सोयाबीन को फ्राई कर लिया है। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे, कटे हुए प्याज और हरी मिर्च डालेंगे और इसको ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेते हैं। आपको कढ़ाई में जला हुआ दिख रहा होगा तो क्योंकि मैंने उसमें सोया बीन्स को फ्राई किया था तो वो चिपक गया था। इसके बाद हम लॉन्ग बीन्स को अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं चलाते हुए। इसे हमें मीडियम आंच पे ही ब्राउन करना है। अगर हम इसे हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो हमारी बीन्स वो जल जाएगी और हमारी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसे हम अच्छे से भून लेते हैं। तब हम इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे कटे हुए आलू। आलू को भी फिर दोस्तों हम इसी तरीके से अच्छे से भून लेते हैं। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और ये बहुत ही कम चीज़ों में बनकर तैयार हो जाती है। देखिए हम हमारे पास आधी बार होता है ना कि हमारे पास सामान पड़े रहते हैं और हम उसे ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसमें मसाले ऐड किया है, नमक, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला, एक चम्मच गरम मसाला यूज किया है। और बस इसी इतने ही चीज़ में हमारी जो सब्जी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। तब हम अब ऐड कर देंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर मैंने यहाँ फाइनली चॉप करके डाले हुए हैं, आप चाहें तो ग्राइंड करके या स्लाइसेस में भी कट करके डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी सोयाबीन जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी और सबको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको भूनेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे जितने हमने अपने मसाले लिए थे। अगर आप गरम मसाला खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसकी जगह जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालकर हल्दी नमक से भी ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। तो बस अब हमें इसमें हल्का सा इसको हम पहले ढक लेते हैं।
और यहाँ पे देखिए हम ढकने के बाद अब हम इसमें हल्का सा पानी डालेंगे, बिल्कुल आधी कटोरी से भी कम पानी डालेंगे कि जो हमारे आलू हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं, नहीं तो आपको ज़्यादा तेल की ज़रूरत पड़ेगी। तो बस हम इसको ढक लेते हैं और हमारी सब्ज़ी पाँच से दस मिनट में पक कर हो जाएगी रेडी। तो हमने देखिए थोड़ा सा पानी और ऐड किया है क्योंकि हमारे आलू जो है कि वो टाइट हैं तो उस पकने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो यहाँ पे मैंने आधा कटोरी के करीब पानी ऐड किया है और इसको पाँच मिनट के लिए पकाया है, वो भी मीडियम आंच पर। और हमारी सब्जी देखिए पककर कितनी परफेक्ट तरीके से बनकर हो चुकी है रेडी। आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।